हेलो गाइस, तो ये weekly current affairs वाले वीडियो में जून महीने का ये हमारा सेकंड वाला पार्ट होगा और इसी वीडियो के साथ आपके जून मंथ के सारे वीकली पार्ट कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए इसे भी शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो देखने के बाद इन सभी क्वेश्चंस का आप क्विज जरूर लगा दीजिएगा जो कि मैंने अपलोड करवा दिया है आपकी Crack EXAM एप्लीकेशन पे। वहां जाकर के आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हो अच्छे से। चलो पहला प्रश्न देखते हैं। तो क्या है हमारा पहला प्रश्न कि कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया है। आपको बताना है ये जो कुशीनगर एयरपोर्ट है ये किस राज्य में पड़ता है। तो आराम से आप इसका आंसर दे पाओगे, उत्तर प्रदेश इसका आंसर होगा। अच्छा, इसी कुशीनगर से आपको एक और पॉइंट याद आना चाहिए। देश की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी ये कहां पे बनेगी? ये उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में ही बनेगी। उत्तर प्रदेश से और भी पॉइंट बताता हूं मैं आपको, जैसे कि पूल टेस्टिंग करने वाला पहला राज्य आपका है Uttar Pradesh. Geo tag community kitchen शुरू करने वाला पहला राज्य है आपका उत्तर प्रदेश, गूगल के साथ मिलकर के। वर्चुअल कोर्ट के जरिए सुनवाई करने वाला पहला राज्य बना था आपका उत्तर प्रदेश। उसी तरह से कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए एक लाख बिस्तर तैयार करने वाला पहला राज्य बना था आपका उत्तर प्रदेश। और अपने सभी अस्पतालों में वेंटिलेटर बेड की सुविधा देने वाला पहला राज्य बना था उत्तर प्रदेश। अभी इसने बाल श्रमिक विद्या योजना भी शुरू की थी बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए। उसके अलावा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर टेराकोटा को GI Tag भी अभी मिला है। और उत्तर प्रदेश का ही एक सरकारी अस्पताल है जिसका नाम है किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी, वो पहला सरकारी अस्पताल बन गया है प्लाज्मा थेरेपी का इस्तेमाल करने वाला। अच्छा, वैसे प्लाज्मा थेरेपी से अभी काफी सारे आपके क्वेश्चन बनते हैं, मैं आगे आगे आपको बताता जाऊंगा, तो आप नोट करते जाना एक ही जगह पे। बाकी अभी उत्तर प्रदेश ने प्रवासन आयोग यानी कि माइग्रेशन कमीशन की भी स्थापना की है। आयुष कवच कोविड एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया है। जन सुनवाई पोर्टल को भी लॉन्च किया है। प्रवासी राहत मित्र एप्लीकेशन भी लॉन्च की है। उसके अलावा उत्तर प्रदेश अपनी 800 किलोमीटर की सड़कों को हर्बल सड़कों के रूप में बदलेगा, मतलब जो 800 किलोमीटर की सड़क है उसके दोनों ओर में पेड़ लगाए जाएंगे, हर्बल पौधे लगाए जाएंगे। और एक और पॉइंट याद रखो, अभी उत्तर प्रदेश मनरेगा के तहत श्रमिकों को सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज्य बन गया है। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन मरीजों को रेल डिब्बों में जो आइसोलेशन वार्ड बने हुए हैं उनमें रखने वाला पहला राज्य बन गया है। अच्छा, उत्तर प्रदेश की गवर्नर से भी एक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि अभी पहले तो ये बताओ उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल है। प्रश्न क्या पूछा जाएगा कि अभी आनंदीबेन पटेल को किस राज्य के गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार एडिशनल चार्जेस मिला है? तो याद रखना मध्य प्रदेश के, क्योंकि मध्य प्रदेश के गवर्नर का नाम लालजी दास टंडन है, लेकिन उनका इलाज चल रहा है, इसीलिए आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश के गवर्नर का राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार सौंप दिया गया। लखनऊ उत्तर प्रदेश की कैपिटल है जो कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनका निर्वाचन क्षेत्र भी लखनऊ ही है और यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। फिर है हाल ही में जारी दुनिया के सबसे तेज टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में कौन सा देश टॉप पर आए? देश टॉप पर आए से मतलब क्या हो गया, किस देश का सुपर कंप्यूटर इस लिस्ट में टॉप पर रहा है।
तो आंसर होगा जापान। और जापान के उस सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? फुगाकू। फुगाकू। और इसको टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में पहला स्थान मिला है। और 2011 के बाद जापान के किसी कंप्यूटर को सुपर कंप्यूटर का दर्जा मिला है। और ये लिस्ट जारी किसने की है? तो द गार्जियन ने ये लिस्ट जारी की है। इसकी जो स्पीड होगी वो एक सामान्य नॉर्मल कंप्यूटर जो आप और हम यूज करते हैं उससे हजार गुना ज्यादा है। जापान की बात करेंगे तो एक तो याद रखो कैपिटल इसकी टोक्यो है। आपको पता है इस साल टोक्यो ओलंपिक होने वाले थे जो कि समर ओलंपिक था, लेकिन अब वो अगले साल होगा। करेंसी येन है, प्रधानमंत्री हैं शिंजो अबे। और जापान से एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि सूर्योदय का देश यानी कि लैंड ऑफ राइजिंग सन किसको कहते हैं? तो जापान को ही कहते हैं। और जापान की संसद को क्या कहते हैं? डाइट कहते हैं। इसके अलावा जापान से कुछ और क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं जो अभी न्यूज में थे, ध्यान से सुनना। जापान की एक टेनिस प्लेयर है जिनका नाम है नाओमी ओसाका। तो अभी फोर्ब्स की दुनिया के सबसे अधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों की जो सूची आई थी उसमें ये टॉप पे रही थी महिलाओं की सूची में। और आपके लिए प्रश्न बन जाता है यहां से कि पुरुषों की सूची में कौन टॉप पे रहे थे, खिलाड़ियों की हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा अभी जापान ने स्पेस ऑपरेशंस स्क्वाड्रन लॉन्च किया था और हमारे मणिपुर के डॉक्टर हैं थंगजाम धबाली सिंह, उनको जापान के ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से अभी सम्मानित किया गया था। इसके अलावा इस साल के जनवरी में जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था उसमें टॉप पे था जापान और भारत उसमें 84 नंबर पे था। और जनवरी में ही हमने जापान के साथ सहयोग काजिन नाम का एक एक्सरसाइज भी किया था। तो इतने Current Affairs हैं जो आपको जापान से याद रखने। फिर राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के अनुसार 2017 के लिए क्रय शक्ति समता यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी के मामले में दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में भारत की रैंक क्या है? भारत तीसरे नंबर पे है। तो अभी नेशनल स्टैटिस्टिक ऑफिस ने वर्ल्ड बैंक के डेटा के अनुसार यह बताया है कि भारत 2017 के परचेजिंग पावर पैरिटी के मामले में चाइना और यूएसए के बाद तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बना हुआ है। पहले नंबर पे चाइना है, दूसरे पे यूएसए है और तीसरे पे भारत। अच्छा, ये क्रय शक्ति समता परचेजिंग पावर पैरिटी का मतलब क्या हो गया? तो ये परचेजिंग पावर पैरिटी हमें ये बताता है कि दो देशों की करेंसी की जो एक्सचेंज रेट है, विनिमय दर जो है वो संतुलन में है, यानी कि इक्विलिब्रियम है, जब उन दोनों देशों में उनकी परचेजिंग पावर सेम है। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था, एग्जाम्पल से समझो। जैसे कि एक यूएस डॉलर आप मान लो कितने रुपए होते हैं, 75 रुपए होते हैं अभी मान के चलो। तो आप एक डॉलर में यूएसए में जितना दूध खरीदोगे तो उतना ही दूध आपको भारत में मिलेगा पिचहत्तर रुपए में। बात आपको समझ में आ रही है? हमने कहा एक डॉलर पिचहत्तर रुपए के बराबर है, तो एक डॉलर में जितना आप लीटर मिल्क खरीदोगे यूएसए में उतना ही लीटर मिल्क आपको भारत में मिलेगा पिचहत्तर रुपए में। तो ये इसका मतलब हो गया। फिर है किस राज्य को ई पंचायत पुरस्कार 2020 के तहत प्रथम पुरस्कार मिला है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने कहा है कि राज्य की जितनी भी 3226 पंचायतें हैं उनको इंटरनेट से जोड़ा जा चुका है ताकि जनता अलग अलग सेवाओं को ऑनलाइन यूज कर सके, उनका लाभ उठा सके। जैसे परिवार रजिस्टर, जन्म पंजीकरण, मृत्यु और विवाह पंजीकरण, इनमें से आपको कुछ भी कराना हो आप ऑनलाइन करा सकते हो घर बैठे बैठे। तो सिंपल से आपको याद रखना है किस राज्य को ई पंचायत पुरस्कार 2020 मिला है तो हिमाचल प्रदेश को। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? देखो उसकी दो कैपिटल है। अगर आपसे पूछते हैं समर कैपिटल क्या है तो शिमला है। अगर आपसे पूछते हैं विंटर कैपिटल क्या है तो धर्मशाला है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हो गए, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। अभी आपको याद होगा हिमाचल प्रदेश की सरकार ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए पंचवटी योजना शुरू की थी। उसके अलावा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत सौ प्रतिशत एलपीजी कवरेज वाला भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश ने निगाह प्रोग्राम भी शुरू किया था। इसमें क्या था, जो बाहर से लोग आ रहे हैं हिमाचल प्रदेश में तो उनके परिजनों को शिक्षित करा गया था कि भैया सोशल डिस्टेंसिंग बना करके रखना। ये तो निगाह प्रोग्राम है, एक निगाह एप्लीकेशन भी है जो कि आंध्र प्रदेश ने शुरू की थी इलेक्शन में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए। फिर किसे महाराष्ट्र सरकार के द्वारा Vithabai life time achievement award से सम्मानित करने की घोषणा की गई तो आंसर होगा गुलाब बाई संगमनेरकर को। तो ये लोक कलाकार हैं गुलाब बाई संगमनेरकर और इन्हीं को Vithabai Narayan Gaonkar life time achievement award से सम्मानित करने की घोषणा की है और इन्हें ये सम्मान 2018-19 वर्ष के लिए दिया जाएगा। अब ये एक और नाम है। इसके अलावा एक थिएटर कलाकार हैं मधुवंती दांडेकर, इनको भी अन्ना साहब किर्लोस्कर पुरस्कार से सम्मानित करेगी महाराष्ट्र की सरकार। तो ये दोनों नाम ध्यान रखना। बात महाराष्ट्र की है तो कैपिटल इसकी मुंबई है, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। अभी बॉम्बे हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने थे तो उनका नाम भी याद रखो, दीपांकर दत्त नाम है। याद रखना, मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला पहला राज्य भी आपका महाराष्ट्र ही बना था। उसके अलावा अभी मर्सर के कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2020 की रिपोर्ट आई थी, उसमें भारत में सबसे महंगा शहर रहा मुंबई। दुनिया में ये साठवें नंबर पे है और टॉप में टॉप में मतलब सबसे महंगा दुनिया में कौन सा शहर है? हांगकांग है। और अभी महाराष्ट्र ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल करके क्या कर लिया? पर्यावरण व जलवायु परिवर्तन विभाग। फिर अभी किस राज्य में वाईएसआर कापू नेस्तम स्कीम शुरू की गई है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। और इसका तो आप देखते ही आंसर लगा दोगे। देखो मैंने आपको दो चीजें बताई है, दो चीजें आप याद रखो। अगर किसी भी योजना के आगे वाईएसआर लगा होता है तो वो आपकी कहाँ की होगी? आंध्र प्रदेश की होगी। इसी तरह से एक और याद रखो, किसी भी योजना या अभियान के आगे अगर मो लगा हुआ हो, मो, तो वो होगी आपकी उड़ीसा की। तो अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है एग्जाम में तो आप डायरेक्ट आंसर लगा पाओगे। बाकी अगर इस वाईएसआर कापू नेस्तम स्कीम की बात करेंगे तो ये क्या है? तो इस योजना में गरीब और योग्य कापू, तेलग, बलीजा और ओंटरी समुदाय की जो महिलाएं हैं जिनकी उम्र 45 से 60 वर्ष के बीच में है, उनको आर्थिक मदद दी जाएगी। इनको हर साल पंद्रह हजार रुपए के हिसाब से पांच साल तक रुपए दिए जाएंगे। तो टोटल कितने दे दिए? पंद्रह इंटू पांच, पिचहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे। हर साल पंद्रह हजार रुपए पांच साल तक देंगे कंटिन्यू।
आंध्र प्रदेश से याद रखो, देखो वर्तमान में इसकी कैपिटल हैदराबाद है, लेकिन प्रस्तावित कैपिटल इसकी अमरावती है। उसके अलावा भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य भी आपका आंध्र प्रदेश ही है। और भारत का पहला एक्वा मेगा फ़ूड पार्क ये कहाँ पे खुला है? तो ये आंध्र प्रदेश में खुला है। ये प्रश्न एग्ज़ाम में आ चुका है आपके। उसके अलावा कृषि मंत्रालय की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया था कि 2018-19 में फलों के उत्पादन में टॉप पे रहा है आंध्र प्रदेश, जबकि सब्जियों के मामले में टॉप पे रहा था पश्चिम बंगाल। अभी आंध्र प्रदेश ने कोविड फार्मा एप्लीकेशन को लॉन्च किया था और भारत का पहला ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म ये भी लॉन्च किया आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश में आपका भोगापुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी बन रहा है और आपके देश का पहला दिशा पुलिस स्टेशन ये भी आंध्र प्रदेश में बना है। कुछ योजनाएँ भी मैं आपको रिकॉल करा दूँ, जैसे कि रायतू भरोसा योजना, अम्मा वोडी योजना। अच्छा, रायतू भरोसा योजना तो आपकी है आंध्र प्रदेश की, रायतू बंधु योजना ये आपकी तेलंगाना की है। ये डिफरेंस याद रखना, डिफरेंस छोटा सा है लेकिन गलती करा सकता है। उसके अलावा अम्मा वोडी योजना शुरू की थी, नेस्तम नेस्ता योजना शुरू की थी, नवरत्नालु पेदलंद रिखी इलू योजना शुरू की थी और मोबाइल हैंड वॉश सुविधा भी शुरू की थी। उसके अलावा जगन्ना विद्या दिवेना योजना, जगन्ना वस्ती दिवेना योजना और जगन्नाण चेदुड़ु योजना ये भी आपके आंध्र प्रदेश की है। तीनों के आगे जगन्नाथ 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 आ रहा है और इनके मुख्यमंत्री का नाम भी क्या है? जगन मोहन रेड्डी। तो ऐसे याद रख लो, ये यहाँ की है। फिर किस भारतीय को 45वें TIFF यानी कि टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2020 का ब्रांड Ambassador बनाया है? तो आंसर होगा अनुराग कश्यप को और प्रियंका चोपड़ा को। ये अनुराग कश्यप ये फ़िल्म मेकर है और प्रियंका चोपड़ा एक्ट्रेस है, आप जानते ही हो। तो दुनिया भर में फ़िल्मों के लिए famous Toronto international film festival 2020 का आयोजन होने वाला है और इसके लिए अभी इसके जो ब्रांड एम्बेसडर्स होंगे उनकी लिस्ट भी जारी कर दी है, जिसमें दो भारतीय हैं, एक तो है प्रियंका चोपड़ा और एक है अनुराग कश्यप। ये साल सितंबर में होगा। फिर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने खून की मांग यानी कि खून को ऑर्डर करने के लिए किस नाम से एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा ई ब्लड सर्विस। तो हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन, उन्होंने ही ये ई ब्लड सर्विस नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो जैसे कि अगर आपको ब्लड की ज़रूरत है तो आप इस एप्लीकेशन के ज़रिए चार यूनिट तक ब्लड की मांग कर सकते हैं। और इस एप्लीकेशन को किसने बनाया? Centre for department of advance computing की ई रक्त कोष टीम ने बनाया है और इसे इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी ने बनवाया है। आपको साथ में याद रखना है, इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के अध्यक्ष भी आपके यही हैं, हर्षवर्धन। अच्छा, ब्लड से याद आना चाहिए आपको एक question, world blood donor day कब मनाते हैं? याद रखो 14 जून को मनाते हैं। और इस बार की थीम क्या रही थी? सेफ ब्लड सेव लाइफ, सुरक्षित रक्त बचाए जीवन। फिर हाल ही में जारी वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020 में 2019 में टीबी रोगी कितने प्रतिशत बढ़े हैं? तो आंसर होगा 14 प्रतिशत। तो हमारे जो स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री हैं ये हर्षवर्धन जी, इन्होंने ही अभी एनुअल टीबी रिपोर्ट 2020 को जारी किया है, जिसमें बताया है कि 2019 में टीबी के रोगी लगभग 24.04 लाख थे जो कि 2018 के मुकाबले 14 प्रतिशत बढ़े हैं, इंक्रीज हुए हैं। साथ में आपको दो चीजें याद रखनी है, वर्ल्ड लेवल पे टीबी को खत्म करने का लक्ष्य रखा है 2030, लेकिन भारत में ये जो टारगेट है टीबी को खत्म करने का वो है 2025 तक का। पर ये जो रिपोर्ट है ये 2020 के नाम से जारी की गई है, डेटा 2019 का है, ये ध्यान रखना। इन सब के अलावा टीबी को रोकने में किस राज्य ने अच्छा काम किया है इसकी रैंक भी रिलीज की गई है। ये दो कैटेगरी में है। 50 लाख से कम पॉपुलेशन में बात करेंगे तो टॉप राज्य रहा है आपका त्रिपुरा, और 50 लाख से ज्यादा में बात करेंगे तो गुजरात टॉप पे रहा है। अच्छा, वर्ल्ड टीबी डे कब मनाते हैं? तो 24 मार्च को मनाते हैं, जिसकी थीम रही थी इट्स टाइम. और जो हमारा टीबी कैंपेन है उसका स्लोगन भी आपसे पूछा जा सकता है, क्या है टीबी कैंपेन का स्लोगन, नारा? टीबी हारेगा देश जीतेगा। फिर है ड्रोन के जरिए टिड्डी नियंत्रण करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया? तो आंसर होगा भारत। तो अभी मेक इन इंडिया के तहत टिड्डियों के हमले से फसलों को बचाने के लिए व्हीकल माउंटेड यूएलवी स्प्रेयर तैयार किया गया है। यहाँ पे यूएलवी का मतलब है अल्ट्रा लो वॉल्यूम, और इसकी टेस्टिंग राजस्थान के बीकानेर अजमेर वाले क्षेत्र में की गई है, जो कि सफल रही है। और इसी तरीके से भारत ड्रोन के जरिए लोकस्ट अटैक यानी कि टिड्डियों का जो हमला होता है उसको कंट्रोल करने वाला पहला देश बन गया दुनिया का। अच्छा, ड्रोन से एक और पॉइंट याद रखना, अभी H D F C Ergo ने देश का पहला ड्रोन कवर शुरू किया है। मतलब अगर आपके पास ड्रोन, ड्रोन है, आप ड्रोन चलाते हो और अगर किसी की संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हो या किसी को चोट पहुंचाते हो तो इसी के लिए थर्ड पार्टी कवर की सुविधा दी जाएगी। 10 लाख रुपए तक का इसमें आप कवर ले सकते हो। फिर एक किस शहर में आत्मनिर्भर पेट्रोल पंप शुरू हुआ है? तो आंसर होगा पुणे में। तो अभी पुणे के एक पेट्रोल पंप ने अपने ग्राहकों और कर्मचारियों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए आत्मनिर्भर अभियान शुरू किया है। तो इसमें होगा क्या, तो जो कस्टमर होंगे वो खुद अपने हाथों से पेट्रोल या डीजल भरेंगे अपनी गाड़ियों में, और तेल भरने से पहले वो अपने हाथों को सैनिटाइज भी करेंगे और बाद में भी सैनिटाइज करेंगे। और इस तरह से पुणे का ये पेट्रोल पंप आत्मनिर्भर मुहिम में शामिल हो गया। फिर अभी किस बैंक ने वीडियो केवाईसी सेवा को शुरू किया है? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक ने। तो अभी आईसीआईसीआई बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए ये वीडियो केवाईसी सर्विस शुरू की है। केवाईसी मतलब नो योर कस्टमर. एक्चुअली में जब आप बैंक में नया खाता खुलवाने के लिए जाते हो, नया अकाउंट खुलवाते हो, तो केवाईसी करना आवश्यक होता है। तो अभी तक क्या होता था, जो कस्टमर्स होते हैं उनको केवाईसी करवाने के लिए बैंक में जाना पड़ता था, लेकिन अब आप अपने घर में बैठे-बैठे वीडियो कॉलिंग के थ्रू कुछ ही मिनटों में केवाईसी करवा सकते हैं। और इस तरह से सोशल डिस्टेंसिंग भी बनी रहेगी और बैंक वगैरह में भीड़ भी नहीं जमा होगी। अब यहाँ पे सैलरी अकाउंट खोलने या पर्सनल लोन लेने वाले लोगों के लिए वीडियो केवाईसी की सुविधा देने वाला पहला बैंक बना है ये आईसीआई, ये आईसीआईसीआई बैंक। और अगर डेली Current Affairs आप हमारा पढ़ते होंगे तो मैंने आपको बताया भी था कि वीडियो केवाईसी शुरू करने वाला पहला बैंक बना है आपका कोटक महिंद्रा बैंक, लेकिन वो सेविंग अकाउंट खोलने वाले ग्राहकों के लिए है। फिर से अंतर समझो, अगर आप सेविंग अकाउंट खुलवाते हो तो उस मामले में वीडियो केवाईसी शुरू करने वाला पहला बैंक आपका कोटक महिंद्रा बैंक है। लेकिन अगर सैलरी अकाउंट या पर्सनल लोन के मामले में बात करेंगे तो वीडियो केवाईसी सुविधा देने वाला पहला बैंक आपका आईसीआईसीआई बैंक है। अंतर आपको समझ में आ गया। आईसीआईसीआई बैंक सेविंग अकाउंट के मामले में भी वीडियो केवाईसी दे रहा है, लेकिन ये पहला बैंक नहीं है सेविंग अकाउंट वाले में। अंतर को समझना बिल्कुल बारीकी से। बाकी आईसीआईसीआई बैंक की बात करेंगे। अच्छा, आईसीआईसीआई मतलब क्या हो गया? Industrial credit and investment corporation of India. Mumbai में हेडक्वार्टर है, एमडी सीईओ संदीप बख्शी है। टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। इसके अलावा अभी आईसीआईसीआई बैंक ने वॉइस बैंकिंग सेवा भी शुरू की थी और एक इंस्टा फ्लेक्सी कैश नाम से ओवरड्राफ्ट सुविधा भी शुरू की है। फिर अभी किस देश के कराटे संघ की मान्यता को समाप्त कर दिया गया? तो आंसर होगा भारत। तो अभी विश्व कराटे संघ ने कराटे एसोसिएशन ऑफ इंडिया की मान्यता को समाप्त कर दिया। एक्चुअली में 2019 में जो चुनाव हुए थे यहाँ पे, उस समय कराटे फेडरेशन ऑफ इंडिया ने वर्ल्ड कराटे फेडरेशन के नियमों का उल्लंघन किया था, उसी कारण से उसी कारण से अब इसकी मान्यता को रद्द कर दिया। यहाँ से एक और पॉइंट याद रख लो, वर्ल्ड कराटे फेडरेशन की स्थापना 1970 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है मैड्रिड स्पेन में, और इसके प्रेसिडेंट का नाम है एंटोनियो एस्पिनोस, ये भी स्पेन से है। फिर अभी किस राज्य ने मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना शुरू की है? तो आंसर होगा त्रिपुरा सरकार ने। अब इस योजना में क्या होगा? तो जो गर्भवती और स्तनपान कराने वाली जो महिलाएं हैं, जो माताएं हैं, उनको पौष्टिक किट दिए जाएंगे ताकि शिशु और मातृ मृत्यु दर और कुपोषण की दर को कम किया जा सके। त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला है, मुख्यमंत्री हैं बिप्लब कुमार देव और यहाँ के गवर्नर हैं रमेश बेस। और यहाँ के चीफ जस्टिस का नाम क्या है? अखिल अब्दुल अहमद कुरैशी, अखिल कुरैशी कह दो। बाकी अभी त्रिपुरा सरकार ने ही प्ले लिटिल स्टडी लिटिल योजना को भी शुरू किया है। उसके अलावा एग्रो एंटरप्रेन्योर फैसिलिटेशन डेस्क को भी शुरू किया है और एक नेबरहुड क्लासेस भी शुरू की थी त्रिपुरा सरकार ने। और यहीं पे ही मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना भी शुरू हुई थी। यहाँ के दो नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आते हैं, एक तो है क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क और एक है राजबरी नेशनल पार्क, ये भी याद रखो। फिर है रनवे के दोनों छोर पर, यानी कि दोनों किनारों पर, दोनों एंड पर स्वदेशी रूप से विकसित एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम स्थापित करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया? तो आंसर होगा केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो बेंगलुरु का है ये केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और अपने रनवे के दोनों ओर किनारों पर इंडिजीनसली डेवलप्ड यानी कि स्वदेशी रूप से निर्मित एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम को इंस्टॉल करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट बन गया है ये। इसके अलावा यहाँ पे चार दृष्टि ट्रांसमीसोमीटर भी लगाए गए हैं जिनसे रनवे विजिबिलिटी रेंज को मापने में मदद मिलती है। अच्छा, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट अभी न्यूज में रहा था, कुछ कारण से मैं आपको बताता हूं। एक तो अभी इसको स्काई ट्रैक्स अवार्ड मिला था, उसके अलावा स्मार्ट ऑटोमेटिक इरिगेशन सिस्टम की तैनाती करने वाला पहला हवाई अड्डा भी यही बना था, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो ये तीन पॉइंट अभी हमने Current Affairs में देखे थे, तो ये आप याद रखना। उसके अलावा कुशीनगर एयरपोर्ट ये हम देख ही चुके हैं, उत्तर प्रदेश का है ये और अभी इसको अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिल चुका है।
और इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली का है। और ये न्यूज में क्यों था? सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री होने वाला भारत का पहले पहला एयरपोर्ट बन गया ये। और कोची अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा जानते ही हो केरल का है और सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला पहला हवाई अड्डा है ये। फिर है मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन होंगी? तो आंसर होगा क्लेयर कोनार। इंग्लैंड की पूर्व महिला कप्तान है ये क्लेयर कोनार और अभी ये मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला अध्यक्ष होंगी। एक्चुअली में अभी जो मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब के पहले गैर ब्रिटिश अध्यक्ष हैं कुमार संगाकारा, उन्होंने ही क्लेयर कोनोर को इस पद के लिए नॉमिनेट किया है। देखो वैसे तो जो मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष का पद होता है वो एक साल के लिए होता है। पिछले साल श्रीलंका के जो पूर्व कप्तान है कुमार संगाकारा, वो इसके अध्यक्ष बने थे और उनसे भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना था कि ये मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब के पहले गैर ब्रिटिश अध्यक्ष बने हैं और अभी इनका कार्यकाल भी समाप्त हो गया था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण अभी इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। तो अब अगली जो अध्यक्ष बनेंगी वो ये होंगी क्लेयर कोनोर, जो कि मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब के इतिहास में पहली महिला अध्यक्ष होंगी। तो इनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी तो ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि वोल्कान बोजकिर पिचहत्तरवें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अध्यक्ष बने, कार्मेन रेनहार्ट वर्ल्ड बैंक की चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है और थियरी डेलापोर्ट विप्रो की एमडी सीईओ बनी है। फिर है ऑस्ट्रेलिया किस देश के साथ मिलकर के 2023 में जो महिला फुटबॉल विश्व कप होंगे उसकी मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड के साथ। तो पहले तो ये याद रखो कि 2023 में आपके होंगे ये फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप और उसकी मेजबानी करेंगे दो देश, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। अच्छा, 2023 में ही आपके कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स भी होंगे। पहले ये 2021 में होने वाले थे, लेकिन अब ये 2023 में होंगे। अच्छा, यूथ गेम से एक प्रश्न अभी हम लोगों ने पढ़ा था, चौथे एशियाई युवा पैरा गेम्स यानी कि fourth Asian youth para games, ये आपके होंगे 2021 में। कहां पे होंगे? बहरीन में होंगे। और यहाँ पे अगर पैरा हम हटा दें तो क्या बन जाएगा? एशियन यूथ गेम्स। और ये कहां पे होंगे? ये चाइना के शांटाओ में होंगे 2021 में ही। और 2021 में ही आपके पुरुषों का वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप भी होगा जो कि सर्बिया के बेलग्रेड में होगा। और 2021 में ही बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप भी होगी जो कि स्पेन में होगी। बाकी देखो फुटबॉल की बात है तो जो फीफा आपको याद आएगा, FIFA under 17 women's world cup ये आपके 2021 में भारत में होंगे, एक तो ये याद रखो। फीफा की जो फुल फॉर्म होती है वो है federation international de football association. Headquarter इसका ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेंटिनो। फिर है सौ प्रतिशत कचरे का निपटान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़। तो अभी छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, उन्होंने रायपुर में छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट का उद्घाटन किया है, जिसमें हर दिन 500 टन कचरे को डिस्पोज किया जाएगा, यानी कि उसका निपटान किया जाएगा। और इस प्लांट में कचरे से खाद बनेगी, साथ में सीमेंट कारखानों के लिए ईंधन भी मिलेगा और तो और 6 मेगावाट बिजली भी प्रोड्यूस की जाएगी। और इसी के साथ छत्तीसगढ़ देश का पहला ऐसा राज्य बन जाएगा जहां पे 100% कचरे का निपटान वैज्ञानिक तरीके से किया जाएगा। छत्तीसगढ़ की बात करेंगे, कैपिटल रायपुर है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हो ही गए, गवर्नर है अनुसुईया उइके और यहाँ के हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है पी आर रामचंद्रन मेनन। अच्छा, काफी स्टूडेंट्स को इसमें कंफ्यूजन रहता है रायपुर में और नया रायपुर में। देखो, अभी नया रायपुर न्यूज में इसलिए था क्योंकि उसका नाम बदल करके अटल नगर हो गया और रायपुर इसकी कैपिटल है, उसका कोई नाम चेंज नहीं हुआ है, तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना। इसके अलावा अभी छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने ही रोजगार संघी मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। और अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना भी शुरू की है। और छत्तीसगढ़ के जो पहले मुख्यमंत्री थे अजीत जोगी, जिनका भी निधन हो गया है, तो इनका नाम भी याद रखना। अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने पढ़ई तुहर द्वार पोर्टल भी लॉन्च किया है। उसके अलावा होम डिलीवरी के लिए सीजी हाट योजना भी शुरू की है। और अभी छत्तीसगढ़ की पुलिस ने होम क्वारंटाइन लोगों के लिए रक्षा सर्व एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था। और छत्तीसगढ़ की पुलिस से एक और पॉइंट याद रखना, अभी छत्तीसगढ़ के जो पुलिसकर्मी है उनको डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए स्पंदन योजना भी शुरू की गई थी। अच्छा, यहाँ से दो तीन नेशनल पार्क काफी एग्जाम में पूछे जाते, जैसे तो इंद्रावती नेशनल पार्क याद रखो, एक किंगर वैली नेशनल पार्क भी इंपॉर्टेंट है और एक सबसे इंपॉर्टेंट है गुरु घासीदास नेशनल पार्क। ये तो अभी न्यूज में इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि छत्तीसगढ़ का ये चौथा टाइगर रिजर्व बन चुका है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेना। फिर है हैशटैग मीटू नाम की बुक को लॉन्च किया गया है, इसके लेखक का नाम क्या है? आंसर होगा करणपुरी। तो लेखक हैं ये करणपुरी और इन्होंने ही लिखी है ये बुक जिसका नाम है hashtag me too a collection of short story. तो इस बुक में कुछ मशहूर हस्तियों और अन्य प्रसिद्ध हस्तियों के अंधेरे रहस्यों के साथ साथ अलग अलग क्षेत्रों के लोगों के द्वारा कभी न बताए गए राज और कुछ विचारों को साझा करती है ये बुक। उसके अलावा हमेशा जब भी बुक की बात आती है ये नाम मैं आपको बताता हूं, काजुओ इशिगुरो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नाम है, एग्जाम में आएगा ही आएगा। अभी इन्होंने बुक लिखी है, उसका नाम क्या है? क्लारा एंड द सन, जो कि अगले साल मार्च में लॉन्च की जाएगी। और काजुओ इशिगुरो 2017 का लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार जीता था इन्होंने, इसीलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है और इनकी इस बुक का नाम भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, 2017 का लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार जीता था काजुओ इशिगुरो ने। अब आप समझ गए होंगे मैं क्या पूछने वाला हूँ। 2019 का लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? पीटर हैंडके। ये आपको पता होने चाहिए। हर क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार के विजेताओं के नाम आप याद रखो, अगर एग्जाम देने जा रहे हो तो ये याद रखो भैया, एग्जाम में प्रश्न बनते हैं यहाँ से। बाकी J K Rowling Harry Potter series लिखी है इन्होंने और अभी इनकी नई बुक आई है जिसका नाम है द इकाबोग। और अमिश त्रिपाठी ने भी एक नई बुक लिखी है जिसका नाम है legend of Suheldev the king who served India.
फिर किसे 2018 के अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा तो आंसर होगा संगीता चानू को। तो भारत के लिए दो बार इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है। ये एक भारतीय वेटलिफ्टर है और अब इनको 2018 के अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। अब 2018 का अब क्यों मिल रहा है इतना लेट? तो मैंने आपको बताया था एक्चुअली 2018 में इनके ऊपर डोपिंग के आरोप लगे थे, इसीलिए उन्हें तब नहीं दिया गया था, पर अब उन पे डोपिंग के आरोप हटा दिए गए हैं, तो अब इनको ये सम्मान मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा। अब जब ये एग्जाम में पूछा जाएगा ना, अब आप लोग तो Current Affairs डेली पढ़ते हो, कुछ स्टूडेंट्स अगर Current Affairs नहीं पढ़ते होंगे तो उन्हें याद है क्या लगेगा, 2018 का प्रश्न है जो अब जाकर के पूछ लिया, दो साल पहले का प्रश्न, ये तो कतई नाइंसाफी है। तो ये दो साल पहले का नहीं है, अभी रिसेंटली ये न्यूज में रहा है। तो अगर आप अपडेटेड रहते हो तो उसी का यही बेनिफिट है कि आप ऐसे स्टूडेंट्स को जो Current Affairs से अपडेटेड नहीं रहते हैं उनको यहाँ पे मात दे सकते हो आराम से। अच्छा, संगीता चानू, एक और चानू नाम आपको याद होगा, मीराबाई चानू, वो भी वेट लिफ्टर हैं और वो भी मणिपुर से हैं। वैसे मणिपुर से और कौन कौन से खिलाड़ी हैं, तो मैरी कॉम जो कि बॉक्सर हैं, ये भी मणिपुर से हैं। एक सरिता देवी नाम भी आपने सुना होगा, वो भी बॉक्सर है, वो भी मणिपुर से हैं। अच्छा, वेट लिफ्टर हैं ये संगीता चानू, तो आपको पता होना चाहिए इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है, हंगरी बुडापेस्ट में है। फिर है अभी किस राज्य ने पशुधन न्याय योजना शुरू की है, तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ सरकार ने। तो पशुपालकों को लाभ पहुंचाने के लिए इस गोधन न्याय योजना को शुरू किया जाएगा। कब शुरू किया जाएगा, तो हरेली पर्व पर इसको शुरू किया जाएगा। ये जो हरेली पर्व है इसे हरियाली भी कहा जाता है, जो कि छत्तीसगढ़ का पहला त्योहार माना जाता है। और इस योजना का मेन उद्देश्य यही है, पशुपालन को व्यावसायिक रूप से लाभदायक बनाना। साथ में मवेशियों के द्वारा जो खुले में चराई होती है, खेतों में घुस जाते हैं, चराई करने लगते हैं किसी की भी खेतों में घुस करके, उसको रोकना। सड़कों में आपने देखा होगा जो आवारा पशु घूमते रहते हैं, उनकी समस्या को हल करना। और इसी के साथ पशुधन मालिकों से गाय के गोबर को भी खरीदा जाएगा ताकि उन्हें कुछ आर्थिक लाभ मिल सके। तो सिंपल सा याद रखो, पशुधन न्याय योजना ये है आपकी छत्तीसगढ़ की, और छत्तीसगढ़ के बारे में आपको पीछे बता चुका हूँ। फिर है हाल ही में जारी स्विस बैंक में जमा विदेशियों के धन के मामले में भारत का स्थान क्या रहा? भारत 77 नंबर पे है। तो अभी स्विस नेशनल बैंक ने एनुअल बैंकिंग स्टैटिस्टिक 2019 नाम से रिपोर्ट जारी की है और उसमें बताया है कि स्विस बैंक में जमा विदेशियों के धन के मामले में भारत 77 नंबर पे है, 77वें स्थान पर है। और ये 2019 के डेटा के हिसाब से है, क्योंकि 2018 में भारत 74 नंबर पे था। भारत 77 नंबर पे है, उसका मतलब ये हो गया कि स्विस बैंक में जितना पैसा है उसमें भारतीयों का जो हिस्सा है वो मात्र 0.06% है। और इसी के साथ भारत 77 नंबर पे है। टॉप पे कौन है? टॉप पे ब्रिटेन है, 27% हिस्से के साथ। स्विस नेशनल बैंक की बात करेंगे, हेडक्वार्टर इसका ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, चेयरमैन है थॉमस जॉर्डन।
फिर अभी नासा ने अपने मुख्यालय हेडक्वार्टर का नाम किनके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो आंसर होगा मैरी डब्ल्यू जैक्सन। तो नासा का जो वॉशिंगटन डीसी में जो हेडक्वार्टर है उसका नाम मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पे रखा जाएगा। कौन है ये? ये नासा की पहली अफ्रीकी अमेरिकी महिला इंजीनियर है। अच्छा, नासा नाम बदल रहा है तो इससे कुछ याद आ रहा होगा आपको। नैन्सी ग्रेस रोमन याद आया? नासा ने अपने नए टेलीस्कोप जिसका नाम है डब्ल्यू फर्स्ट, उसका नाम इन्हीं के नाम पे रखा था, ये हमने पढ़ा भी था। उसके अलावा केथी सुलेवन का नाम भी न्यूज में था क्योंकि पृथ्वी के सबसे गहरे हिस्से तक पहुंचने वाली पहली महिला बनी है ये। फिर एक केथी लॉयडर्स नासा के मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन यानी कि ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन की पहली महिला प्रमुख बनी है ये। और अभी महिलाओं से और अभी पहली महिलाओं से एक और नाम हमने पढ़ा था क्लेयर कोनोर का। ये मैरिलबॉन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला होंगी, ये नाम भी याद होना चाहिए। नासा की बात कर ले, नासा मतलब national aeronautics and space administration, स्थापना 1958 में हुई थी। डीआरडीओ की भी 1958 में हुई थी स्थापना। और नासा का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में हो गया और इसके अध्यक्ष का नाम है जिम ब्रिडस्टीन। अच्छा, नासा से एक प्रश्न और बताता हूं आपको। अभी नासा ने रंजीत कुमार को नासा डिस्टिंग्विश सर्विस मेडल से भी सम्मानित किया था। और गाइज हम आगे तो बढ़ते हुए जा रहे हैं, लेकिन हाँ थोड़ा सा ध्यान रखो, वीडियो को लाइक वगैरह कर दिया गया आपने, चेक करो एक बार, यहाँ पे यहाँ लाइक का बटन होता है तो इसको लाइक करते हुए जरूर चलें, लास्ट का इंतजार ना करें। वीडियो अच्छा ही होगा, कंटेंट अच्छा ही लेकर के आया हूँ, मेहनत से बना रहा हूँ, तो दिक्कत नहीं आएगी। बाकी थोड़ा सा आप भी ध्यान रखें, लाइक बटन को प्रेस कर दें और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना ताकि आपको आगे के नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। फिर हाल ही में किए गए सर्वे के अनुसार भारत के ग्रेट टेस्ट बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा राहुल द्रविड़। अच्छा, ये सर्वे किसने किया? विजडन इंडिया ने। एक्चुअली पोल कंडक्ट करवाया था जिसमें राहुल द्रविड़ को सचिन से 52% ज्यादा वोट मिले हैं। और इसी के साथ राहुल द्रविड़ अब तक के सबसे महान भारतीय टेस्ट बैट्समैन बन गए हैं। राहुल द्रविड़ से आपको याद होगा 2019 में नेशनल क्रिकेट एकेडमी का हेड भी इनको बनाया गया था और आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले ये पांचवें भारतीय बने थे। इनके बाद छठवें भारतीय कौन बने थे? सचिन तेंदुलकर बने थे। वैसे सचिन तेंदुलकर की बात करेंगे तो एक स्टैटिक क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? प्लेइंग इट माई वे. बाकी सौरव गांगुली ये वर्तमान में बीसीसीआई के थर्टी नाइन्थ नंबर के अध्यक्ष हैं और अभी इनको टोक्यो ओलंपिक के लिए गुडविल Ambassador भी नियुक्त किया गया था। बाकी एक और पॉइंट याद रखो इनसे, अभी जेएसडब्ल्यू सीमेंट के ब्रांड Ambassador बने हैं ये सुनील छेत्री के साथ मिलकर। और इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? सेंचुरी इज नॉट इनफ. बाकी वसीम जाफर ये उत्तराखंड क्रिकेट टीम के कोच बने हैं। फिर अभी किस राज्य की सरकार ने महापरवाना योजना को शुरू किया है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र सरकार ने। अब इस योजना का उद्देश्य क्या है? राज्य में उद्योगों को आकर्षित करने के लिए महापरवाना योजना की शुरुआत की है। अब इसमें होगा क्या, जैसे आप 50 करोड़ या उससे ज्यादा का निवेश करना चाहते हो, महाराष्ट्र में कोई कंपनी लगाना चाहते हो, तो आपको आश्वासन पत्र के साथ साथ कई डिपार्टमेंट से, कई विभागों से जो परमिशन लेनी होती है उसमें छूट मिलेगी और बाकी विभागों से 30 दिन के अंदर अंदर आपको मंजूरी भी मिल जाएगी। यही इस योजना का उद्देश्य है कि आओ यहाँ पे आके निवेश करो, आपको काफी सारी फैसिलिटीज मिलेंगी। बाकी महाराष्ट्र के बारे में मैं आपको पीछे बता ही चुका हूँ। और अभी एक और पॉइंट याद रखना, महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी बने थे संजय कुमार। फिर अभी एमएसएमई डे कब मनाया गया, तो आंसर होगा 27 जून को। तो 2017 के बाद हर साल इसे 27 जून को मनाया जाता है एमएसएमई डे के रूप में। एमएसएमई मतलब होता है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज। कौन मनाता है? यूनाइटेड नेशन इसे मनाता है। अच्छा, हमारे एमएसएमई मंत्री कौन है? नितिन गडकरी जी हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र नागपुर है। वैसे इनके पास एक और मंत्रालय है, परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय। और अभी एमएसएमई से एक और प्रश्न बना था कि इसके सेक्रेटरी सचिव कौन बने थे? अरविंद कुमार शर्मा बने थे। अच्छा, एक और डे हमारा छूट गया, ये 25 जून वाला। 25 जून को हमने सी फेयरर डे के रूप में मनाया था। एक्चुअली में अंतरराष्ट्रीय व्यापार और वैश्विक अर्थव्यवस्था में जो नाविक होते हैं, नाव चलाने वाले, उनके योगदान को चिन्हित करने के लिए इसे मनाया जाता है। और इसकी थीम क्या है? Seafarer are key workers. फिर अभी हाल ही में स्टार्टअप जीनोम के द्वारा जारी टॉप 30 स्टार्टअप इकोसिस्टम लिस्ट में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय शहर कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा बेंगलुरु। तो अभी स्टार्टअप जीनोम ने the global startup ecosystem list 2020 जारी की है और इस लिस्ट में उन अच्छे शहरों को शामिल किया गया है जहां के स्टार्टअप्स ग्लोबली यानी कि वैश्विक लेवल पे सफलता प्राप्त कर रहे हैं। तो इसमें टॉप 30 में एकमात्र भारतीय शहर रहा, वो है बेंगलुरु, 26वें नंबर पर आई है। उसके बाद दिल्ली 36वें नंबर पे है, थर्टी सिक्स्थ। और टॉप पे कौन है? टॉप पे है कैलिफोर्निया की सिलिकॉन वैली। अच्छा, इसके अलावा top 100 emerging ecosystem for startups ranking में मुंबई पहले स्थान पर रहा है, ये पॉइंट भी ध्यान रखना। अच्छा, इकोसिस्टम रैंकिंग से आपको कुछ याद आया होगा, अभी कुछ समय पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था, स्टार्टअप ब्लिंक ने स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग 2020 जारी की थी, जिसमें भारत कितने नंबर पे था? 23 नंबर पे था और टॉप पे यूएसए था, तो वो भी ध्यान रखना। फिर अभी किस फुटबॉल क्लब ने प्रीमियर लीग का खिताब जीता है? तो आंसर होगा लिवरपूल ने। तो इंग्लैंड का फुटबॉल क्लब है ये लिवरपूल और इसी ने इंग्लिश प्रीमियर लीग का खिताब जीत लिया है। याद रखना, लिवरपूल इंग्लैंड का फुटबॉल क्लब है। बार्सिलोना की बात करेंगे तो ये स्पेन का फुटबॉल क्लब है और जो लियोनेल मेसी है वो इसी की तरफ से खेलते हैं। ला लीगा ये एक लीग है और आपको याद होगा रोहित शर्मा को भारत में इसका ब्रांड Ambassador बनाया गया था। और रियल मैड्रिड ये भी एक स्पेनिश फुटबॉल क्लब है। फिर एक किस देश ने 2023 तक पहले पर्यटक को स्पेस वॉक पर ले जाने की घोषणा की है? तो आंसर होगा रशिया ने। तो रशिया का जो एनर्जिया स्पेस कॉर्पोरेशन है उसने ये घोषणा की है कि वो 2023 तक पहली बार पर्यटकों को स्पेस वॉक पर लेकर के जाएगा। और इसके लिए एनर्जिया ने अमेरिका की एक अंतरिक्ष पर्यटन कंपनी जिसका नाम है स्पेस एडवेंचर्स उसके साथ भी समझौता किया है। अच्छा, रशिया से एक और पॉइंट याद रखना, अभी रशिया ने आभासी यानी कि virtual Russia India China summit की भी मेजबानी की है, जिसे कहते हैं आरआईसी त्रिपक्षीय बैठक।
फिर अभी किस अंतर्राष्ट्रीय खेल संगठन ने एक online tool road to Tokyo launch किया है? तो आंसर होगा वर्ल्ड एथलेटिक्स ने। तो अगले साल जो आपके ओलंपिक गेम्स होने वाले हैं, वैसे तो इस साल होने वाले थे लेकिन उसे कैंसिल कर दिया, अभी अगले साल होंगे टोक्यो ओलंपिक। तो उसके लिए योग्यता प्रक्रिया को ट्रैक करने के लिए, मतलब क्वालिफिकेशन प्रोसेस को ट्रैक करने के लिए एक online tool road to Tokyo launch किया है वर्ल्ड एथलेटिक्स ने। वर्ल्ड एथलेटिक्स से याद होगा आपको, देखो वर्ल्ड एथलेटिक्स है ना, इसको पहले IAAF के नाम से जाना जाता था, इंटरनेशनल अमेच्योर एथलेटिक फेडरेशन। बाद में इसका नाम बदल करके वर्ल्ड एथलेटिक्स कर दिया। हेडक्वार्टर याद रखो इसका मोनाको में है और इसके प्रेसिडेंट है सेबेस्टियन कोई। फिर है पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बन गई है? तो आंसर होगा विनी महाजन। तो इनका नाम आपको याद रखना है, विनी महाजन पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव, चीफ सेक्रेटरी बन गई है। बाकी अनमोल नारंग की बात करेंगे, यूएस मिलिट्री एकेडमी से ग्रेजुएट होने वाली पहली सिख महिला बनी है। और मनमीत कौर ये पाकिस्तान की पहली सिख महिला पत्रकार हैं जिन्हें ब्रिटेन में एक प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए नामित किया। और वनीजा रूपाणी ये भारतीय मूल की लड़की हैं जो यूएसए में रहती हैं और नासा के मंगल ग्रह के पहले हेलीकॉप्टर का नाम इन्होंने रखा है और नाम क्या रखा है? इंजीन्यूटी नाम रखा है। फिर अभी किस राज्य की सरकार ने आदर्श थाना और आदर्श थाना प्रभारी योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो आंसर होगा फिर से छत्तीसगढ़। अब इस योजना में क्या होगा? इसमें कुछ रूल्स बनाए जाएंगे, जैसे कि लोग जो पुलिस स्टेशन में आते हैं उनके साथ पुलिस स्टाफ सही से व्यवहार करे, ताकि जो पीड़ित व्यक्ति है, जो महिलाएं, जो बच्चे होंगे, वो थाने में बेखौफ होकर के बिना किसी डर के अपनी बात कह पाए और जो भी उनकी प्रॉब्लम्स है, जो भी उनकी समस्याएं हैं, उनका तत्काल समाधान भी किया जाए और जो असामाजिक तत्व हैं उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाए। अच्छा, इसी के साथ मैंने आप लोगों को एक पॉइंट भी बताया था कि छत्तीसगढ़ के जो कबीर धाम जिला है उसके बोडला थाने को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने आदर्श थाना पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया है और इसे ही छत्तीसगढ़ के 465 स्टेशंस में से annual ranking of police station 2019 में सबसे बेस्ट स्टेशन भी चुना है। फिर किस बैंक ने युवा पे नाम से डिजिटल वॉलेट मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च करने की घोषणा की है? तो आंसर होगा यस बैंक ने। तो जब आप डिजिटल पेमेंट करते होंगे तो या तो फोन पे से करते हो या गूगल पे से या पेटीएम वगैरह से करते हो, तो उसी की तरह ये युवा पे नाम का डिजिटल वॉलेट को आप यूज करके भी कर पाओगे। और इसमें एक और फायदा ये मिलेगा कि बिना इंटरनेट के भी आप पैसे का लेन देन कर सकते हो। तो याद रखना इस युवा पे एप्लीकेशन को किसने लॉन्च किया? यस बैंक ने। अच्छा ध्यान से सुनो, ये युवा है, युवा एक वायु भी आपने नाम सुना होगा, तो युवा और वायु में ज्यादा अंतर नहीं है, तो कंफ्यूज मत हो जाना। देखो वायु अभी हमने जब पढ़ा था जब भारत के बाहर विश्व का पहला योग विश्वविद्यालय खुला था, उसका नाम था वायु। और वायु मतलब क्या होता है वैसे? विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी, तो वो वायु था, ये युवा है। बाकी कर्नाटक बैंक की बात करेंगे, अभी याद होगा आपको एमएसएमई सेक्टर्स के लिए केबीएल माइक्रो मित्र सुविधा शुरू की थी। बैंक ऑफ बड़ौदा अपनी लोन प्रोसेस को पूरी तरह से डिजिटल करने वाला बैंक बना है। उसके अलावा इंडसइंड बैंक मोबाइल पर करंट अकाउंट की सुविधा देने वाला पहला बैंक बना है। यस बैंक की बात करेंगे तो 2004 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है और इसके एमडी सीईओ इसी साल बने प्रशांत कुमार। इसका जो टैगलाइन है, देखो मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कम से कम जो बैंक आपके न्यूज में है उनका टैगलाइन याद रखो। क्या है इसका टैगलाइन? एक्सपीरियंस our expertise. फिर अभी भारतीय रेलवे ने 6000 से ज्यादा स्टेशनों पर वीडियो निगरानी स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा रेलटेल के साथ। और एग्जैक्ट कितने स्टेशन? 6049 स्टेशनों पर वीडियो निगरानी स्थापित करने के लिए रेलटेल के साथ एक समझौता किया है भारतीय रेलवे ने। रेलटेल ये एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है, यानी कि पब्लिक सेक्टर यूनिट है। तो इससे होगा क्या, इससे यात्रियों की सुरक्षा बढ़ जाएगी। अच्छा, भारतीय रेलवे से अभी और प्रश्न क्या याद रखने हैं आपको। एक तो भारतीय रेलवे ने कहाँ पे अपना वेस्ट टू एनर्जी प्लांट लगाया है, तो वो भुवनेश्वर में लगाया है। और अगर आपसे पूछे ये किस तकनीक पे काम करेगा, तो पॉलीक्रैक टेक्निक पे काम करेगा। उसके अलावा श्रमिक स्पेशल ट्रेन ये कहाँ से कहाँ चली थी पहली? ये लिंगपल्ली से हटिया चली थी। लिंगपल्ली आपके तेलंगाना में है और हटिया आपके झारखंड में है। उसके अलावा एक और पॉइंट याद रखना कि डबल कंटेनर स्टेक ट्रेन, यानी कि जो मालगाड़ी होती है उसमें जो कंटेनर होता है, कंटेनर के ऊपर कंटेनर, इस तरह की इलेक्ट्रिक ट्रेन चलाने वाला भारत पहला देश बना है। और किन किन स्टेशन के बीच में चली है ये पूछेंगे तो पालनपुर और बोटाड ये गुजरात में है, इनके बीच में चली थी ये। इसके अलावा जो आपका सेंट्रल रेलवे है जिसका हेडक्वार्टर आपका छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस में है, और उसने बनाया है कैप्टन अर्जुन और फेबियाई को। ये दोनों कोरोना पेशेंट्स की स्क्रीनिंग करने के लिए बनाए गए हैं। इसके अलावा अभी मध्य रेलवे जोन ने नागपुर रेलवे स्टेशन में आत्मा मशीन लगाई थी। उसका काम भी यही होगा, टिकट को चेक वगैरह करना, साथ में लोगों के टेम्परेचर को मेजर करना, किसने मास्क लगाया है या नहीं लगाया है ये भी बताएगी वो मशीन। आत्मा का मतलब होता है automatic ticket checking and managing access. Rail मंत्री हमारे पीयूष गोयल हैं और स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे ये भी याद रखो, जॉन मथाई थे। फिर एक किस राज्य सरकार ने एट वन क्लिक पहल को शुरू किया है, तो आंसर होगा गुजरात सरकार ने। तो एमएसएमई सेक्टर्स हो गए या जो बड़ी औद्योगिक इकाइयां हो गई, जैसे कि जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हो गई, उनके लिए गुजरात सरकार ने एक ऑनलाइन मदद सहायता पहल को शुरू किया है और इस पहल का नाम है एट वन क्लिक। और इस पहल को गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, उन्होंने लॉन्च किया है। याद रखना अभी गुजरात के पांचवें लोकायुक्त कौन बने थे? राजेश शुक्ला बने थे। फिर अभी किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में सीरो सर्वे शुरू किया गया, तो आंसर होगा नई दिल्ली में। सीरो सर्वे मतलब सीरोलॉजिकल सर्वे। अब इसका मतलब क्या हो गया, इसे आप ऐसे समझो कि अगर कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित हुआ लेकिन उसके अंदर कोई लक्षण नहीं दिखे, तो ऐसे में उसके शरीर में पांच से सात दिन के अंदर अपने आप ही एंटीबॉडीज बनना शुरू हो जाती हैं। तो इस सर्वे में यही पता लगाया जाएगा कि वो कौन कौन से लोग हैं जिन्हें कोरोना तो हुआ लेकिन वो अपने आप ही ठीक हो गए। इससे वायरस को फैलने और उसकी क्षमता का पता लगाने में मदद मिलेगी। अच्छा, दिल्ली से आप और क्या याद रख सकते हो, पहले तो इसके मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। दो तीन पॉइंट और याद रखो, अभी दिल्ली सरकार ने एक्सेस कोरोना एप्लीकेशन को लॉन्च किया था, उसके अलावा ऑपरेशन शील्ड को भी लॉन्च किया था और एक फाइव प्लान को भी शुरू किया था कोरोना के स्प्रेड को, उसके प्रसार को रोकने के लिए। फिर एक किसने व्यवहार परिवर्तन अभियान navigate the new normal launch किया? तो आंसर होगा नीति आयोग ने। तो इसे Bill and Melinda Gates Foundation के साथ मिलकर लॉन्च किया है। और इस अभियान का उद्देश्य क्या है? देखो, अभी देश अनलॉक हो चुका है, मैक्सिमम जगह पे तो अनलॉक हो चुका है, तो लोगों को जागरूक किया जाएगा कि भैया जब तक इसकी वैक्सीन नहीं बन जाती है तब तक आप मास्क वगैरह पहनो, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखो, हाथों को बार बार साफ रखो। अच्छा, नीति आयोग से एक और क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। अभी नीति आयोग ने इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम के साथ मिलकर के decarbonising transport in India project भी लॉन्च किया था और ये प्रोजेक्ट भारत में कम कार्बन वाले ट्रांसपोर्ट सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए किया गया था ताकि ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन को कम किया जा सके। नीति आयोग में नीति मतलब होता है national institution for transforming India. स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। इसके अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं जो वर्तमान में नरेंद्र मोदी हैं। उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं और सीईओ हैं अमिताभ कांत। फिर है अभी आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? आंसर होगा माइकल मार्टिन बन गए हैं और ये फियाना फेल पार्टी के नेता है माइकल मार्टिन। अभी तक जो इसके प्रधानमंत्री थे उनका नाम था लियो वरादकर, जो कि भारतीय मूल के प्रधानमंत्री थे लियो वरादकर, और उनकी पार्टी का नाम क्या था? फाइन गेल नाम था। देखो एक्चुअली में अभी हुआ क्या, दोनों पार्टियों के बीच में गठबंधन हुआ जिसमें ये समझौता किया गया कि लियो वरादकर अभी इस्तीफा देंगे और वो बन जाएंगे उप प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री बन जाएंगे ये माइकल मार्टिन। लेकिन दो साल के बाद फिर से लियो वरादकर दोबारा से प्रधानमंत्री बन जाएंगे। तो आप तो अभी वर्तमान का सिंपल सा याद रखो, आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बन गए माइकल मार्टिन। बाकी कुबात बेक बोरोनोव अभी ये किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने हैं और मुस्तफा अल कदीमी इराक के नए प्रधानमंत्री बने। आयरलैंड की बात करेंगे, देखो आयरलैंड और एक नॉर्दर्न आयरलैंड ये दोनों अलग अलग कंट्रीज हैं। क्या फर्क है दोनों में? इन दोनों में इतना सा फर्क है कि ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड है, उत्तरी आयरलैंड, ये यूके का पार्ट है और नॉर्दर्न आयरलैंड की जो कैपिटल है वो बेलफास्ट है, जबकि आयरलैंड की कैपिटल डबलिन है, करेंसी यूरो है, प्रधानमंत्री बन गए माइकल मार्टिन। फिर अभी ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने किसे पॉइंट ऑफ लाइट ऑनर से सम्मानित किया? तो आंसर होगा राजेंद्र सिंह को। तो ब्रिटेन के राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा के लिए धन उगाहने वाले प्रयासों का सम्मान करने के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने राजेंद्र सिंह को पॉइंट ऑफ लाइट ऑनर से सम्मानित किया है। ये जो राजेंद्र सिंह है, सोशल मीडिया पर अपने वीडियो में स्किपिंग आपको करते हुए दिखेंगे। ये जो राजेंद्र सिंह है, सोशल मीडिया पर अपने वीडियो में स्किपिंग सिख के रूप में फेमस है, जिसमें आप इन्हें स्किपिंग यानी कि रस्सी कूदते हुए और अन्य अभ्यास करते हुए देख ही सकते हैं। अच्छा, ब्रिटेन से आपको क्या याद आता है? अभी पीछे ही हम लोगों ने पढ़ा है कि स्विस बैंक ने जो एनुअल बैंकिंग स्टैटिस्टिक 2019 नाम से रिपोर्ट जारी की थी, उसमें टॉप पे था ब्रिटेन, भारत 77 नंबर पे था। उसके अलावा अभी आपको याद होगा ब्रिटेन ने अपनी हेनरी हैवलॉक सड़क का नाम गुरु नानक मार्ग करने की घोषणा की है। और सड़क के नाम से एक और पॉइंट आपको याद आना चाहिए कि इजराइल ने अपनी तेल अवीव सड़क का नाम बदल करके टैगोर सड़क कर लिया है। तो इसी तरह से आपको चीजों को लिंक करते हुए, को रिलेट करते हुए पढ़ना है। अभी जैसे ब्रिटेन नाम आया, ब्रिटेन नाम आते ही मैंने अभी आपको बताया हेनरी हेवलॉक सड़क का नाम बदल करके गुरु नानक मार्ग कर दिया। सड़क का नाम आती मैंने उसको लिंक करके जोड़ दिया इसराइल की सड़क से कि इसराइल ने अपनी एक तेल अवीव सड़क का नाम बदल करके टैगोर स्ट्रीट कर दिया। तो यही एक सही तरीका होता है चीजों को को रिलेट करते हुए पढ़ने का, और मैं आपको हमेशा ऐसे ही पढ़ाता हूँ। अगर डेली Current Affairs पे आप हमारा पढ़ते होंगे तो आपको चीजें समझ में आ रही होंगी कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी ये जो नाम है अमर्त्य सेन, ये इंपॉर्टेंट नाम है। जर्मनी का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार मिला इनको। रतन लाल, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 जीता इन्होंने। और Javed Akhtar Richard Dawkins award जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। फिर है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया, नेशनल स्टैटिस्टिक डे, तो आंसर होगा 29 जून को। और इसे हर साल 29 जून को ही मनाया जाता है। और 29 जून को ही क्यों मनाते हैं? तो 29 जून 1893 को जन्म हुआ था प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस का, जिन्हें भारतीय सांख्यिकी का जनक माना जाता है, और उन्हीं की जयंती को ये हम दिन मनाते हैं। अब ध्यान से सुनना, ये तो आपका नेशनल स्टैटिस्टिक डे हो गया जो हम हर साल 29 जून को मनाते हैं। एक वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे भी होता है, वो हम कब मनाते हैं? वो 20 अक्टूबर को मनाते हैं, लेकिन वो हर साल नहीं मनाते, वो हर 5 साल में एक बार मनाते हैं। सबसे पहले 2010 में, फिर 2015 में, अब 2020 में मनाएंगे, तो ये आप याद रखना। इसके अलावा 29 जून को दो डे और हम मनाते हैं। एक तो पार्लियामेंटिज्म डे, यानी कि इंग्लिश में बोलेंगे तो इंटरनेशनल डे ऑफ पार्लियामेंटेरिज्म, और 29 जून को ही international day of tropics. Tropics क्या होता है? कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में आने वाला जो पृथ्वी का क्षेत्र है उसे ही ट्रॉपिक्स कहते हैं, या उष्ण कटिबंधीय या उष्ण क्षेत्र भी आप उसे कह सकते हैं। और हमारे सांख्यिकी मंत्री कौन है? सांख्यिकी और कार्यक्रम, अ, कार्यान्वयन मंत्रालय के राज्य मंत्री हमारे कौन है? राव इंद्रजीत सिंह है। फिर अभी भारतीय नौसेना ने एक उन्नत श्रेणी का एंटी टॉर्पीडो डिकॉय सिस्टम अपने बेड़े में शामिल किया है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है मारीच। और इस एंटी टॉर्पीडो डिकॉय सिस्टम को किसने बनाया है? डीआरडीओ ने बनाया है। तो इस एंटी टॉर्पीडो सिस्टम का काम क्या होगा? तो पानी में जो आने वाले दुश्मनों की टॉर्पीडो होती है ये उसका पता लगाएगा और उसकी लोकेशन की जानकारी देगा और उन्हें बेअसर भी कर देगा। टॉर्पीडो क्या होता है? तो इसे आप पानी के अंदर चलने वाली मिसाइल ही समझो, जो सबमरीन्स हो गई या जो शिप्स वगैरह हो गए, जहाज वगैरह, उनको तबाह करने के काम आती है। और हमारे नौसेना प्रमुख कौन है? करमबीर सिंह है। अभी भारतीय नौसेना ने आपको याद होगा एक पीपीई किट भी बनाया था जिसका नाम था नवरक्षक। फिर अभी संयुक्त राष्ट्र ने केरल के स्वास्थ्य मंत्री को सम्मानित किया है, क्या नाम है उनका? के के शैलजा उनका नाम है। और इन्हें सम्मानित क्यों किया? क्योंकि इन्होंने केरल राज्य में कोरोना वायरस महामारी से निपटने और राज्य में मृत्यु दर को कंट्रोल करने के लिए जो इन्होंने प्रयास किए हैं, उन, उनके इन्हीं प्रयासों के लिए उनको सम्मानित किया गया है। केरल से आपको याद होगा, केरल भारत का पहला राज्य है जहां पे कोरोना का पहला मामला सामने आया था भारत में। बाकी अनीश कपूर की बात करेंगे, ये लगातार दूसरी बार हुरुन इंडिया आर्ट लिस्ट 2020 में टॉप पर रहे थे, मशहूर पेंटर हैं ये। विनय बदवार 2019 के लिए अलेक्जेंडर डेल रिम्पल अवार्ड जीता था इन्होंने। और सौरभ लोढ़ा 2020 का young career award in nano science and technology जीता इन्होंने।
फिर अभी किस मंत्रालय के द्वारा संकल्प पर्व मनाया जा रहा है? तो आंसर होगा संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। तो संकल्प पर्व ये एक तरह का वृक्षारोपण अभियान है जिसे शुरू किया गया 28 जून को और ये चलेगा 12 जुलाई तक, जिसमें क्या होगा, अपने कार्यालय या उसके आसपास कम से कम पांच पेड़ लगाने होंगे ताकि देश का स्वच्छ और स्वस्थ वातावरण सुनिश्चित किया जा सके। और ये जो पांच पेड़ होने चाहिए, पहली प्रायोरिटी है कि बरगद, आंवला, पीपल, अशोक या बेल का हो। अगर ये नहीं है तो फिर दूसरे लगा लो, लेकिन कोशिश करो पहले ये लगाओ। अच्छा, हमारे केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री का नाम क्या है? प्रहलाद सिंह पटेल है। निर्वाचन क्षेत्र इनका कॉन्स्टिट्यूएंसी है दमोह, मध्य प्रदेश। कृषि मंत्रालय की बात करेंगे तो कृषि मंत्री हमारे नरेंद्र सिंह तोमर हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है मुरैना, मध्य प्रदेश। अभी इन्होंने एक तो किसान रथ एप्लीकेशन लॉन्च किया था, याद होगा। उसके अलावा गरीब कल्याण रोजगार अभियान के लिए पोर्टल भी इन्होंने लॉन्च किया था। बाकी स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री कौन है हमारे? डॉक्टर हर्षवर्धन जी हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है चांदनी चौक, दिल्ली। अभी इन्होंने e blood service mobile application को लॉन्च किया था, जो कि और कोविड 19 के लिए भारत की पहली मोबाइल आई लैब को भी लॉन्च किया था। साथ में याद रखना, डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष भी बन गए हैं अभी ये। और जो कोयला मंत्री हैं उनका नाम है हमारे प्रहलाद जोशी, धारवाड़ कर्नाटक उनका निर्वाचन क्षेत्र है। अभी इन्होंने भी कुछ किया था क्या? सत्यभामा पोर्टल को लॉन्च किया था। फिर अभी किस भारतीय एम्पायर को आईसीसी के एलीट पैनल में शामिल किया गया है? तो आंसर होगा नितिन मेनन को। एलीट पैनल क्या होता है? एलीट पैनल होता है जो एम्पायर वास्तव में एम्पायरिंग करेंगे, और इस तरह से विनीत मेनन तीसरे भारतीय बन गए हैं इस पैनल में शामिल होने वाले। इससे पहले भी दो भारतीय इस पैनल में शामिल हो चुके हैं और अब ये तीसरे भारतीय बन गए हैं नितिन मेनन। साथ में याद रखो, ये सबसे युवा एम्पायर भी बन गए हैं इसमें शामिल होने वाले, यंगेस्ट एम्पायर। देखो, एम्पायर की बात होती है तो कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं। एक तो आप जैकलीन विलियम का नाम याद रखो, वेस्ट इंडीज की है ये, और इनका नाम क्यों याद रखना है आपको? क्योंकि पहली महिला है ये जो कि दुनिया की थर्ड एम्पायर बनी, यानी कि दुनिया की थर्ड एम्पायर बनने वाली पहली महिला बनी है जैकलीन विलियम। इसके अलावा भारत की दो और महिलाएं ऐसी हैं जो अभी नई नई एम्पायर बनी है, जिनका नाम है वृंदा राठी और जननी नारायण। इसके अलावा एक एम्पायर थे साइमन टॉफल, ये अभी न्यूज में क्यों थे? क्योंकि इन्होंने अभी एक, एक किताब लिखी थी चार पांच महीने पहले, आ, उस किताब का नाम था फाइंडिंग द गैप्स। बाकी जी एस लक्ष्मी का नाम भी याद है आपको, 2019 में इंटरनेशनल पैनल की मैच रेफरी बनने वाली पहली महिला बनी थी। उसके बाद यूनाइटेड अरब अमीरात में पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड लीग में रेफरी बनने वाली पहली महिला भी बनी थी ये। राहुल देव तो आप जानते ही हो, पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट बने थे। और विनी महाजन पंजाब की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी बनी है। फिर अभी मध्य प्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया? तो आंसर होगा आनंदीबेन पटेल। ये मैं आपको पीछे ही बता चुका हूं, तो सिंपल सा आपको याद रखना है। देखो, आनंदीबेन पटेल ये वर्तमान में आपके उत्तर प्रदेश की गवर्नर है। वैसे मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं लालजी दास टंडन, लेकिन उनका इलाज चल रहा है, तो जब तक उनका इलाज चलता है वो ठीक होकर वापस नहीं आ जाते तब तक काम संभालेंगी आनंदीबेन पटेल। इसी को बोलते हैं अतिरिक्त प्रभार, एडिशनल चार्जेस। बाकी कलराज मिश्र ये आपके राजस्थान के गवर्नर हैं, रमेश बेस ये आपके त्रिपुरा के हैं और जगदीप धनखड़ ये आपके पश्चिम बंगाल के हैं।
फिर अभी इंडियन वेटलिफ्टिंग फेडरेशन ने किस देश के उपकरण के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया? तो आंसर होगा चाइना। तो अभी इंडियन वेटलिफ्टिंग फेडरेशन ने कहा है कि भैया चाइना से जो वेटलिफ्टिंग के लिए सामान आ रहे हैं वो खराब है, हमारे जो वेटलिफ्टर है वो इनका इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो अब से हम चाइनीज की कंपनियों से कोई भी सामान नहीं खरीदेंगे। बहुत बढ़िया। इसके अलावा मैंने आपको बताया था अभी हमारी सरकार ने 59 चाइनीज एप्लीकेशन, इसके अलावा मैंने अभी आपको बताया था कि हमारी सरकार ने 59 चाइनीज मोबाइल एप्लीकेशन को भी बैन कर दिया है, जिसमें आपकी टिकटॉक वगैरह, share it, UC browser, hello Bigo, ये सब आ गई है। और क्या कहकर मना किया गया या बैन किया गया कि ये एप्लीकेशन अपने यूजर का डेटा चोरी करती है, चोर हैं ये सब के सब। और इसी तरह से आपको याद होगा कुछ दिन पहले ही भारतीय रेलवे ने भी चाइनीज की एक कंपनी के साथ समझौता रद्द कर दिया था। कारण क्या बताया था? एक्चुअली समझौता 2016 के आसपास किया गया था और समझौता इस बात पे हुआ था कि तुम 417 किलोमीटर लंबा एक सिग्नलिंग और टेलीकम्युनिकेशन का काम करोगे, 2019 तक उसे कंप्लीट कर लोगे, लेकिन 2020 आ गया, अभी तक केवल उन आलसियों ने 20% ही काम पूरा किया, इसलिए हम उनके साथ समझौता रद्द कर दे हैं। बहुत बढ़िया। इतना ही नहीं, अभी बीएसएनएल ने भी बोल दिया है कि हम 4G संसाधनों को अपग्रेड करने के लिए जो चाइनीज उपकरण होते हैं उनका यूज नहीं करेंगे। शाबाश। एक्चुअली अभी आपको पता होगा लद्दाख के गलवान घाटी में जो हिंसक झड़प हुई थी उसमें हमारे 20 जवान शहीद हुए थे। उसी के बाद हमारे देश में चाइनीज आइटम के इस्तेमाल के बहिष्कार की मांग की जा रही है। अच्छा, यहाँ से एक और पॉइंट आप याद रख लो, इंडियन वेटलिफ्टिंग फेडरेशन के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? बीरेंद्र प्रसाद बैश्य है। फिर अभी किस राज्य की सरकार ने किल कोरोना अभियान को शुरू किया है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश की सरकार ने। तो मध्य प्रदेश की सरकार राज्य में कोरोना के प्रसार को कंट्रोल करने के लिए 1 जुलाई 2020 से किल कोरोना अभियान को शुरू कर रही है। और इस अभियान में होगा क्या? डोर टू डोर सर्वे किया जाएगा। अच्छा, मध्य प्रदेश से एक और पॉइंट बताता हूँ। अभी मध्य प्रदेश सरकार ने प्रवासी श्रमिकों जो कि मध्य प्रदेश में वापस लौट करके आए हैं उनके कल्याण के लिए अभी मध्य प्रदेश सरकार ने प्रवासी श्रम आयोग का भी गठन किया है। फिर अभी किस राज्य में भारत का पहला लाइकेन पार्क तैयार किया गया है? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। लाइकेन पार्क को आप कवक उद्यान भी बोल सकते हो। क्या होता है ये लाइकेन? तो एक प्रकार की वनस्पति है जिसे पहाड़ों में तो झूला घास कहा जाता है और पत्थर के फूल नाम से भी इसे जाना जाता है। ये डायनासोर के समय की वनस्पति है और अभी इसी के संरक्षण के लिए और लोगों को इसके बारे में जागरूक करने के लिए इस पार्क को बनाया गया है। और कहाँ पे बनाया गया है? उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के मुनस्यारी में ये देश का पहला लाइकेन गार्डन बनाया गया है। वैसे आपको बता दूं ये जो लाइकेन है इसका काफी जगह इस्तेमाल होता है। आप इसका इस्तेमाल दवाइयों में कर सकते हो, सनस्क्रीन क्रीम्स जो आती है वहां पे, परफ्यूम्स जो आते हैं, मसाले वगैरह, काफी जगह इसका इस्तेमाल होता है। अच्छा, उत्तराखंड से एक प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूंगा। अभी उत्तराखंड की देखो देहरादून तो एक कैपिटल है, अभी इसकी एक नई कैपिटल और बनी है समर कैपिटल, वो कौन सी बनी है? ये प्रश्न है मेरा आपसे, आप लोग बताओ। मुख्यमंत्री तो त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं और बेबी रानी मौर्य इसके गवर्नर हैं। फिर अभी मलावी के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा लाजरस मैकार्थी चकवेरा, यही बन गए हैं मलावी के नए राष्ट्रपति। बाकी माइकल मार्टिन अभी आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बने, कुबातबेक बोरोनोव किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने और मोहिउद्दीन यासीन मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने।
मलावी, ये साउथ अफ्रीकन कंट्री है, याद रखना इसको ही पहले न्यासा लैंड भी कहा जाता था, मलावी को ही। कैपिटल इसकी लिलोंगवे है और करेंसी है मलावियन क्वाचा। तो गाइज ये लीजिए, इसी क्वेश्चन के साथ आपका ये वीडियो खत्म हो गया है और इसी वीडियो के साथ आपके सभी weekly current affairs इस महीने के खत्म हो गए हैं। वीडियो हाँ थोड़ा सा लंबा बन गया है, लेकिन क्या करें, टोटल लगभग 50 अराउंड क्वेश्चन है इसमें। और आपने नोटिस किया होगा सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी को छोड़ भी नहीं सकते। अब ऐसा तो है नहीं वीडियो छोटा बनाने के चक्कर में हम क्वेश्चंस को छोड़ दें, ये तो फॉर्मेलिटी हो जाएगी फिर, और वो मेरे को आती नहीं है, माफ करना। आप समय मत देखो, आप क्वालिटी और कंटेंट पे ध्यान दो। ये बात आप भी जानते हो, वीडियो को छोटा बनाना मेरे लिए बहुत आसान है। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन हटा दूंगा तो वीडियो छोटा बन जाएगा, उसमें क्या है। और शायद मैक्सिमम यूट्यूब चैनल्स में आपको इसी तरह से लुभाया जाता है कि वहां पे कम समय में आप ये पढ़ लोगे पूरे मंथ का, कम समय में तो पढ़ लोगे, लेकिन ये तो देखो कि आपको पूरा कंटेंट मिल रहा है। एग्जाम में अगर वो क्वेश्चन आया ही नहीं जो आप पढ़ के गए तो फिर क्या काम का। तो कम से कम उतना तो पढ़ो जितना कंटेंट आपको पढ़ना है, बाकी भेड़ चाल आपको नहीं चलनी है। समझदार बनोगे तो अपनी मंजिल को जल्दी प्राप्त कर लोगे। और वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलना, और इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके अपलोड कर दूंगा। देखो नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा है तो हो सकता है क्विज थोड़ा लेट अपलोड हो, क्योंकि मुझे सारे क्वेश्चंस टाइप करने हैं तो टाइम तो मुझे चाहिए होगा। बाकी प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना, मेरी मेहनत का मान जरूर रखना। आप में से मैक्सिमम लोग वीडियो देख लेते हैं, एंजॉय कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम से कम लाइक तो जरूर कर दिया करें, एक टच करना है बस आप। Thank you guys.